29 जुलाई उन्नीस सौ उनसठ को जन्मे Sanjay Balraj Dutt एक प्रमुख भारतीय अभिनेता हैं, जिनका करियर चार दशकों से अधिक का है। Hindi cinema में अपने काम के लिए प्रसिद्ध, उन्होंने Kannada, Tamil, Punjabi और Telugu फिल्मों में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया है। 135 से अधिक फिल्मों के साथ Dutt ने romance से लेकर comedy तक शैलियों में अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन किया है। हालांकि उन्होंने मुख्य रूप से action फिल्मों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। फिल्म उद्योग में उनकी उल्लेखनीय यात्रा ने 1980 के दशक के बाद से सबसे लोकप्रिय हिंदी अभिनेताओं में से एक के रूप में उनकी स्थिति को मजबूत किया है। प्रारंभिक जीवन और पदार्पण। प्रतिष्ठित Dutt परिवार में जन्मे Sanjay महान अभिनेता Sunil Dutt और Nargis के बेटे हैं। उनकी सिनेमाई यात्रा 1981 में फिल्म Rocky से शुरू हुई थी। हालांकि आशाजनक शुरुआत के बावजूद उनके करियर को मंदी का सामना करना पड़ा। 1986 में crime thriller Naam को छोड़कर, जो उनकी filmography में एक मील का पत्थर बन गई। कैरियर पुनरुत्थान और विपुल वर्ष। 1990 के दशक में कई सफल फिल्मों के साथ sanjay dutt ने वापसी की और खुद को एक शानदार सितारे के रूप में स्थापित किया। इनमें से कुछ उल्लेखनीय फिल्मों में Thanedaar 1990, Saajan 1991, Sadak 1991, अधर्म 1992, खलनायक 1993, आतिश 1994, दाग शामिल हैं। 1999, हसीना मान जाएगी 1999, वास्तव द रियलिटी 1999 और मिशन कश्मीर 2000। वास्तव में उनके असाधारण प्रदर्शन ने उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का प्रतिष्ठित फिल्मफेयर पुरस्कार दिलाया। मुन्ना भाई सीरीज और व्यावसायिक सफलता। Dutt को मुन्ना भाई श्रृंखला 2003 से 2006 में मुन्ना भाई के किरदार के लिए व्यापक प्रशंसा मिली। यह प्रतिष्ठित भूमिका न केवल उनके नाम का पर्याय बन गई, बल्कि उनकी सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलता भी बन गई। 2000 के बाद उन्होंने जोड़ी नंबर एक 2001, परिणीता 2005, 10 2005, शूटआउट एट लोखंडवाला 2007, धमाल 2007 जैसी फिल्मों में उल्लेखनीय प्रदर्शन जारी रखा। ऑल द बेस्ट 2009, डबल धमाल 2011, अग्निपथ 2012, सन ऑफ सरदार 2012 और पीके 2014। कैरियर की चुनौतियां और हालिया सफलता।
अपार सफलता का आनंद लेने के बावजूद Dutt को करियर में एक और महत्वपूर्ण गिरावट का सामना करना पड़ा। हालाँकि उन्होंने Kannada film KGF chapter दो इंच 2022 के साथ एक शक्तिशाली वापसी की, जहाँ उन्होंने मुख्य प्रतिपक्षी की भूमिका निभाई। Dutt की स्थायी अपील को प्रदर्शित करते हुए यह फिल्म चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बनकर उभरी। इसके अतिरिक्त Tamil फिल्म लियो 2023 में उनकी भूमिका ने उनकी सफल वापसी में और योगदान दिया, जिससे यह बारहवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। कानूनी परेशानियाँ और कारावास। sanjay dutt का जीवन ऑफ स्क्रीन कानूनी चुनौतियों से भरा रहा है। अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में उन्हें उन्नीस सौ तिरानवे के बॉम्बे बम विस्फोटों में शामिल होने के लिए टाडा, आतंकवादी और विघटनकारी गतिविधि अधिनियम और शस्त्र अधिनियम के तहत गिरफ्तार किया गया था। बम विस्फोटों में अन्य आरोपियों से खरीदे गए अवैध हथियारों के कब्जे से संबंधित शस्त्र अधिनियम के उल्लंघन के लिए उन्हें दोषी ठहराए जाने पर पाँच साल की जेल की सजा हुई। अपनी दोष सिद्धि के बावजूद Dutt को कई बार जमानत दी गई। अंततः उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार सात, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार पंद्रह और 2016 में जमानत अनुदान की एक श्रृंखला के बाद 2016 में उनकी सजा पूरी हुई। मीडिया कवरेज और बायोपिक। sanjay dutt के उतार चढ़ाव भरे जीवन ने लगातार भारत में मीडिया का ध्यान आकर्षित किया है। 2018 में संजू नामक एक बायोपिक रिलीज हुई, जिसमें उनके जीवन का सिनेमाई चित्रण पेश किया गया। रणबीर कपूर द्वारा Dutt की भूमिका वाली इस फिल्म को सकारात्मक समीक्षा मिली और यह सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों में से एक बनकर उभरी। Dutt ने स्वयं बायोपिक में एक विशेष भूमिका निभाई, जिससे कहानी में एक व्यक्तिगत स्पर्श जुड़ गया। निष्कर्षतः भारतीय फिल्म उद्योग में Sanjay Balraj Dutt की यात्रा उल्लेखनीय से कम नहीं है। शुरुआती असफलताओं से लेकर प्रतिष्ठित भूमिकाओं और हाल के वर्षों में पुनरुत्थान तक उन्होंने बॉलीवुड पर एक अमिट छाप छोड़ी है। कानूनी चुनौतियों और व्यक्तिगत उथल-पुथल का सामना करने के बावजूद Dutt की लचीलापन और प्रतिभा दर्शकों को आकर्षित करती रही, जिससे वह Hindi cinema में एक सच्चे दिग्गज बन गए।